दोस्तों यहाँ पर आप लाइप पुरूप देख सकते हो 30,000 रुपय का हमने लोन एप्लाई किया था जिसमें से 28,000 रुपय का जो हमारा लोन है वो यहाँ पर सक्षेजपुली अप्रूव हो चुका है और यह वाला जो लोन है वो इंस्टेंट ही हमारे बैंक अकाउंट के ट्रांस्फर कर दिया गया है यहाँ आप आप उपर की तरफ देखोगे तो लिखा हुआ है लोन डिसमर्ड और नीचे की तरफ आप देखोगे तो लिखा हुआ है इसके लावा नीचे यहाँ पर हमारा जो भी लोन है उसकी डिटेल हमें आप नीचे बताई हुई है इसके लावा साइड में आप हमारे बैंक में जो हमें पैसा क्रेडिट हुआ है उसका मेसेज देख सकते हो तुरंत के तुरंत 28,000 रुपए इस्टेंट ही हमें रिशीव हो चुके हैं अगर आपको भी लोन की ज़रत है आप जगे-जगे से लोन के लिए एप्लाई करके ठक चुके हैं लेकिन किसी भी मोबाईल एप्लिकेशन से आपका जो एप्लिकेशन है वो अप्रूव नहीं हो रहा है हर जगे से आपका जो एप्लिकेशन है वो रिजेक्ट हो रहा है इस वाले वीडियो में मैं आपको एक ऐसा मोबाईल एप्लिकेशन बताने वाला हूँ जिस वाले mobile application से आप 1000 रुपे से लेकर और 10000 रुपे तक का loan ले सकते हैं आप मैं आपको यहाँ पर यह नहीं कहूंगा कि इस वाले application से आपको confirm loan मिली जाएगा यहाँ पर जब आप apply करोगे तभी आपको पता चलेगा कि आपको यहाँ पर loan मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा यहाँ पर मैं आपको इस वाले application की जो पूरी details है वो मैं आपको पहले बताऊंगा और उसी वाली details के आदार पर आप यहाँ पर आंकलन लगा लेना आप अपने calculate कर लेना कि आपको यहाँ पर loan मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा जो भी आपको detail बताऊं आपको ध्यान से देखनी है ध्यान को उसको समझना है और जब आप यहाँ पर loan के लिए apply करने जाओ तो जो जो तरीका मैं आपको यहाँ पर बताऊं जो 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 ट्रीका आपको यहाँ पर loan approval के लिए बताऊं वो आपको यहाँ पर apply करते time follow करनी है डाउन लोड कर सकते हूँ इसके लबाद चाओ तो आपको डाउन वीडियो की description में इसफ का link मिल जाएगा आप उस link पर क्लिक करके भी इसफ को डाउन लोड कर सकते हूँ जब आप इसको download करोगे, download करने के बाद आपको यहाँ पर direct loan apply नहीं करना है पहले आपको यहाँ पर इसका जो basic details है वो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर अगर आप play store पर इस वाले application की rating देखोगे तो 3.5 की इसकी rating है इसके लाबा एक लाख लोग अब तक इस वाले application को download कर चुके हैं मतलब यह जो application है हम इसको नया बोल सकते हैं इसके लाबा यहाँ पर हम about this app पर click करेंगे तो इस वाले application की सबसे पहले हम जो भी details है उसको हम समझेंगे तो यहाँ पर उसको समझने के लिए यहाँ पर नीचे आपको scroll करना है नीचे scroll करने के बाद आप देखोगे कि यह जो application है वो यहाँ पर एक RBI जो non banking finance company है Digimoney Finance Private Limited इनके साथ इन्होंने lending partnership की हुई है और यहीं से आपको loan दिया जाता है इसको आप नीचे आओगे तो यहाँ पर loan की detail आपको बताई हुई है कि इस वाले application से आप 10,000 रुपे से लेकर और 1,000 रुपे तक का loan ले सकते हैं इसको आप और नीचे आओगे तो यहाँ पर आपको बताई हुआ है कि इहाँ पर आपका जो interest rate लगता है वो आप यहाँ पर 10% से start होता है और maximum 24% तक जा सकता है इसके लवाद 3 महीनों से लेकर और 12 महीनों तक आपको यहाँ पर loan मिलता है अब आप यहाँ पर एक example के रुप में बताई हुआ है कि मानलीजिये आप यहाँ पर 10,000 रुपे का loan लेते हैं और उस पर आपका जो interest rate लगता है वो 10% लगता है यहाँ पर 10% बहुती कम बताई है यहाँ पर जब आप loan के लिए apply करने जाओगे तो 15% से ज्यादा ही आपको यहाँ पर interest rate देना पड़ेगा यहाँ पर मैं आपको example बता रहा हूं जो यहाँ पर live इसके अंदर बताई हुआ है कि मानलीजिये 10,000 का loan आपको 10% interest पर 3 महीनों के लिए मिलता है तो total आपका यह यहाँ पर ब्याज के लगेंगे 3 महीने के अंदर इसके लबाद जब आप यहाँ पर loan के लिए apply करोगे तो यहाँ पर आपकी जो 1000 रुपए का जो चार्ज है वो आपका processing चार्ज काटा जाएगा और आपके bank account के अंदर जो पैसा transfer किया जाएगा 10,000 में से वो आपके पर 9,000 रुपए किया जाएगा उसके बाद हर महीने जो आपकी 3 महीने तक लगातार केश ताएगी वो 3,389 रुपए हैगी तो यहाँ पर आपको इस वाले example को एक बार समझ लेना है और इस वाले example को समझ के ही आपको loan के लिए apply करना है यहाँ पर हो सकता है कि 10% से आपको ज्यादा interest rate देना पड़ जाए यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 10% बताय हुआ है इस कलाव आप और नीचे आओगे तो यहाँ पर इस वाले application में कैसे आपको loan के लिए apply करना है उसकी जो details है वो आपको यहाँ पर बताय हुई है सबसे पहले आपको बताये गया है कि आपको इस KYC का जो process होता है अधार card number डालने का pen card number डालने का वो आप यहाँ पर complete करना है आपकी photo आपको डालनी है उसके बाद यहाँ पर आप जितने रुपए के loan के लिए eligible होंगे वो वाला loan amount आपके सामने आ जाएगा वो वाला loan amount आप select करोगे जितना आपको loan चाहिए उसके जितना आपको loan चाहिए आपको उसवाले loan amount को select करना है उसवाले loan amount को select करने के बाद जिशी भी bank account के अंदर आपको पैसा लेना है आपको उसवाले bank account की detail डालनी है उसवाले bank account की detail डालने के बाद जिशी आप submit कर दोगे आपका जो application है वो इसवाले app का जो finance department है उनको चला जाएगा उसके बाद अगर आपका application सही पाया जाता है सारे document वगया legal पाया जाते हैं सब कुछ यहां पर process सही रहता है तो instant ही आपका जो loan है वो अप्रूव कर दिया जाता है और तुरंत के तुरंत जो भी आपने loan का पैसा select किया होता है वो instant ही आपके bank account के अंदर transfer कर दिया जाता है तो यह जो application है वो है Digimoney Finance Personal Loan App इस वाले application की जो पूरी details है वो मैंने आपको बता दी है अगर आपको इस वाले application से loan चाहिए तो आपको play store पर जाना है और वहां जाकर आपको search करना है Digimoney Finance Loan App इस वाले application से आपको loan के लिए apply कर देना है अगर आप eligible होंगे तो confirm आप पर loan मिल जाता है तो आप direct हमारे वीडियो के नीचे comment करना जिससे हमको पता चल सके कि इस वाले application से वाकई में किसी को loan मिलता भी है या फिर यह वाला application है कुछ selector लोगों को ही loan दे पाता है इसके लवा अगर आपका civil score कम है आप जहां से भी loan के लिए apply कर रहे हैं कहीं से भ आपको वीडियो के description में मैंने आपको एक app का link दे रहा है आप उस app पर click करके loan के लिए apply करो उस वाले link के थुरू आपको कम loan मिलेगा 500 रुपए से लेकर और 5000 रुपए तक का loan मिलेगा लेकिन confirm है कि वहाँ पर आपको confirm बिना किसी document के loan मिल जाएगा